हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज एक छोटी सी मेडिकल टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाला हूं, लेकिन मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि इसके बारे में 95% से ज़्यादा लोगों को एग्जैक्ट और सही इंफॉर्मेशन नहीं पता होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सिर्फ एक tablet के लिए मेडिकल कंपनीज या फिर medicine ब्रांड्स इतनी बड़ी सी स्ट्रिप क्यों बनाती है, और अगर कभी भी आपने इस तरह की किसी भी medicine का सेवन किया है तो आपके मन में भी इस बारे में जरूर ही सवाल आया होगा और शायद तब आपने भी यही सोचा होगा कि शायद इस तरह का मेडिकल ब्रांड्स या फिर medicine ब्रांड इसीलिए करती है जिससे कि वो आपसे अधिक मुनाफा और medicine की अच्छी packaging करके वो इसे हाई दामों पर बेच सकें। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ऐसा करने के पीछे एक medicine ब्रांड की इस तरह की कुछ रीज़न हो सकती है, लेकिन इसका मेजर रीज़न कुछ और ही होता है। दोस्तों, ऐसी काफ़ी सारी medicines हैं जो सिंगल स्ट्रिप में सिर्फ एक ही tablet की packaging में आती है, जैसे कि albendazole, fluconazole, इसके अलावा और भी बहुत सारी medicines होती है। लेकिन जब भी कोई medicine over the counter sale होने के लिए मार्केट में आती है, उससे पहले medicine ब्रांड को काफ़ी सारी अप्रूवल्स और ऑथराइजेशन की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि कोई भी medicine अगर काउंटर पे सेल हो रही है तो इसके लिए us fda की अप्रूवल ज़रूरत होती है। इसके अलावा who की गाइडलाइंस भी फॉलो करनी होती है। इसके अलावा अगर इंडिया में बात करूं तो कई सारी medicines ऐसी होती है जिसमें कि इंडियन मेडिकल बोर्ड की अलग से गाइडलाइंस होती है। इसके अलावा किसी भी सिंगल tablet को बनाने के लिए कई सारी केमिकल्स और प्रिजर्वेटिव्स को मिलाकर बनाया जाता है। तो एक tablet की स्ट्रिप पे उस tablet को बनाने के लिए कितनी सारी chemical कंपोनेंट्स और किस कंपोजिशन में उसको मिलाया गया है, इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मेंशन करनी होती है। इसके अलावा किसी medicine को सेल करने से पहले उसकी फसाई लाइसेंस, वो medicine वेज है या नॉन वेज, इन सभी बातों को मेंशन करनी होती है। इसके अलावा medicine की bar code, batch number, manufacturing date, expiry date, इसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की पूरी डिटेल्स उस पे मेंशन करनी होती है। तो जरा सोचिए कि कोई medicine अगर सिर्फ एक tablet के फॉर्म में मिल रही हो और उसकी स्ट्रिप की साइज सिर्फ एक tablet के बराबर ही हो, तो क्या उस पे इतनी सारी इंफॉर्मेशन मेंशन की जा सकती है? तो अब आप समझ गए होंगे कि चाहे फिर कोई दवा एक tablet के फॉर्म में ही क्यों ना बिकती हो, लेकिन उसको बनाने के लिए बड़ी सी स्ट्रिप क्यों packaging की जाती है। उम्मीद करता हूं कि आज की हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और इसके अलावा अगर आपकी कोई और हेल्थ इशू है तो भी आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस करके अपने सुझाव या सवाल भेज सकते हैं।
आगे एक और नई हेल्थ टॉपिक के साथ नई वीडियो में आऊँगा। तब तक आप अपना बहुत ख्याल रखें, स्वस्थ रहें।